गर्म सतकार जोक्सा सुने जीओ जिम्य के गरवाणी दा फरमान है जहां ग्यान तहां तर्म है जहां चूतते पाप जहां लुबते काल है जहां ख्यमाते है आप सो आज दास तान गुर्णानक साम महराज जीजे जीवन दर्शना दियां सक्कियां दे बिचो एक सक्की दा जो जिकर है आप सारियां संगताना संजा करता है जखो एक बार है न तान गुर्णानक साम महराज बाला ते मरदाना एतने जाने जा जागदेव दा आरवास ते एक स मुझसान जंगल वदाव है थोल खोई रहे से ते आचांच ही था पकाई मर्दना जिन्हों पकाई लगे तो फिर मर्दना जी ता लगे से अगर आगे आ देओ तो में थोड़ा खाल माँ जद इन्हीं गल होई तो फे गुरु साब कहाँ लेगे मर्दाने आज यड़ा जंगली लाका खाना खतरनाक हैगा इते खाना खत्रे तो खाली नहीं इस करके अपन थोड़ा टेम होर इंतजार कर रही है जद जंगल लागे जमागे तो फे तुम अपने खान वास द ने की देखिया कि एक बड़ा सुहावना जंगल आया उस जंगल देवेचे फुरूटा थे बड़े द्रक्त से गे जद फुरूटा दे द्रक्त पाई मर्दाना जी ने देखे मांदे बैच बचा रहाई तो आता जगा जड़ी बड़ी सुन्दर है गिया तो फुरूटा थ बड़े द्राख थे इन में लगे दा जी में किसी नहीं दे ते फुरूटा दा बगी चाल आया होगे ते उन्हा फुरूटा ले देखके पाई मर्दाना जी के अन लगे के अगर तुसी कहो ते मैं इस थोड़ा जया पोजन कर लमा जा देनी गाल लगे ते फे गुरु साब च एक ब्रक्ष दे हेठा में बैढ़ गया है जोनों एक ब्रक्ष दे थले बेठे तो पाई मर्दाना जी उस जैंगल दे थोड़ा अंदर जल गया है जद अंदर जल गया है कि देखा कई आतरां दे फुरूटां दे द्राख ताना उजा आंगल पर रहा पया है पर युंहीं अपने इमान पसंदे दे जाद फ्रूट तोड़ के खान लगे तक उस टेम की होया एक बहुत ही प्यानक देंथ जिनने अपना बड़ा बकराल रूप जड़ा सगा उतार न कर लिया तो यहों के ले लो जिमें एक पहाड़ दी तरह उजड़ा देंथ सगा उस जंगल दे व्रूँपा बरगा कार के पाइमर्दाना की दी पास लेनड़ा ता बस फїर की ऐसी एको ही सादे नाड उस देंथ ने पाइमर्दाना जीनकेळ आपने मूह दे जिनों केरन लगे काफी समा हो गया मरदाना जी ओजन शकन गए पर जितक बाफस नहीं आए सो जरूर कोई ने कोई कटना हो सकती या अपन जाके पता करिये जदे इन्नी गाल होई तो पर बला जी केरन लगे कि ठीक है अपनों पता करना चाहिदा है तो फिर गुर्णांग हैगा एक इस तरह दा मनुख होरे से जेंगल ची फ्रूट खाना गया जाद इन्नी गल होई फिर उस देंच ने एक बड़ा सारा बिक्राल रूप तान करके बड़ा सारा मूं करके तान गुर्णांग साब माराज नों एक साधे नड़ अपने अंदर खेचले या खेचन तो ही गुर्णांग साब माराज नों पाई मर्दाना जीने तक या पास क्यान लगे के सचे पाचा एक बड़े सारी राक्ष जाती देंच ने लगदा में नों पेड़ चे ने कर लिया आएगा पर तान भी लगदा उसने अपने पेड़ ते अंदर खेचले आएगा तो एक जादे ने गल होई तो फेपाई मदाना जी चुप कर गया है उस तो बाद की होए कि गुर्णांग साब माराज ने उसे राक्ष दे पेड़ दे बेचे फिर अपना जेड़ा सगा रूप जा देही नों बदर उना शुरू कर दता जादा अपनी देह नों बदर उना हो गया होए उस राक्ष दे पेड़ दर्द होन लग पे जाद दर्द होन लपे बस फेर की से राक्ष ने सोचा भी मैं केड़ी चीज नगल लई यह जड़ी बड़ा प्याने के रूप तार के मेरे पेड़ दे बेचे बैठ गया बस वस्तों बाद फिर राक्ष ने अपने अपने बड़ा रूप से का होर तारन कर ले जाद होर तारन कर ले जाद होर तारन कर ले इदर गुर्णानक साब माराज ने भी अपने बड़ा रूप से का होर बड़ा करन लप पे जाद करन बड़ा लप पे राक्ष होर करे गुरु साब अपना बड़ा रूप होर तारन क है कर न अपन एस तरह कर दे कर देखी राख्ष दे जडी से कि व 15 म вокруг श्यादि आपने भीक्राल रूप तर नीसी कर सकत बस Tongue vergessen न यह कि श्याद बंदे अपने बक्राल रूप तर न कीता वुजडा राखंगाshit सेगा हैं ह alter आखना के जमीन ज़ाद गाश्का के जमीन ते डगया।हों तो तो पैट जड़ासगा।आ थे पंगुर्णान्कसाद मारा थे पाहिमर्दानाणाजी अु सराक्ष दे पेट चो बाहर आए। बस फेर की सी, पाई मर्दानाजी ने देखिया, कि वो सराक्ष दे पेट दे बिचों, एक बड़ा सारा जड़ा चिट्टे नंगता प्रकास होगा, तो उपर नो उठिया, तो एक मनुखा देहिनू ता अनकर गया, जद मनुखा देहिनू ता अनकर गया, तो फेर पाई मर्द बस फेरदानाजी ने पुछया, कि तूँ काऊना, तो फिर उठिया सेगा, कि मैं सात जोग दे बेचे राजा जड़ा जनक होया हना, उदा सेवक सेगा, तो मैं उदे राज दे बेचे एकर सोईया हूंदा सी, और सोईया दा कम करदा हूंदा सी, ते कि इन डे बिजद मैं स सेकारuated हुंता सी, एक बार की हो या के एक बडेह नृ सबस्पी और लेधी सबनेुँदादा में बेड़ा करें। येलिते लेक्ता में भी यादा में जक्राएं नृ जिसके के अर्धेन लेधी मोज़ खाल आज है। वो बहुत ज़्यादा होगे, ज़्याद केंडे भी एत्रेशना पोजन खान दी बड़ी ब्याकल होगे, मैं केंडे की किता के बिना स्वादुआ नू पोगल लबाए, वो जड़ा लंगर दा पोजन सेगा, आप चोरी देनी सारा शाकल लेया, ज़्याद सारा शाकल लेया, व ज़्यादा जनक जी कहन लगे, वे एस पोजन उन पोगल लबाण दी की लोड है गिया, क्योंके रसोईयात ज़्यादा हना पहले चोरी देनी पोजन शाक चुका है, ज़्यादे इननी काल होईयात है, फिर वो जड़े सेवादार सी पोजन लेया, सारे हरान हो गया, पर ज् मैं चोरी देन पोजन नहीं शाक या, और किंदे राजे जानक ने, उजड़े मेरे जूठे पांडे उथे रखे होई सी, किंदे उसेवादार तो कड़ा के मैं उपरे दरबार दे बेचे, किंदे फेशर में दा की दा, किया हनल लगे तिन चूठ बोलन दी की लोड सी, जे तो पोजन शाकिया सी, तो शाठे दा हा देंदा, तू त इस तरह पोजन शाकल थे हैगा, जिमें देनिद्ञ जड़ैं किस इन तो चोरी देन बस तू लएक में वोस्ट ठीन निकट जान देया तू इस तरह सारा पोजन जड़ता सेफटा, उन निकट गया सेख़र किया कि एसे बचन राजाय जनक जuciones बिधा कि क्या मैं नूहें तो मेरा आगला जन्रां नहीं है पैरिजन पया तो मैं फिर अपनी खीमा जोलिया किती तो फिर केंदे भी मैं उन्हानु ए अभियनती किती के कहियां सालना तो मैं आप जी दी सेवा एस रसुचे का रहा है का सो ए गलती जड़ी में तो होगी चोरी देनी पोजन खान दी जड़ा मेरे अंदर लोब लाव जड़ा पैदा हो गया ओदे दीन मैं ए जड़ा बड लगे के इंदे पुर्खा होन समा नहीं हैगा होन जो बचन निकल गया सुन निकल गया हाँ जड़ काल जोगता समा ओगा ओस टैम आप नरंकार तन गुर्णानक स्वामारे दे रूप चे ओण के तेरा दार करने के तां फिरी साधिकती होगी जड़ो इस सारी एड़ी हड़ बीती सी उस देंत दी रूप ने फे जो दो पाई बाला ते मरदाना जी तन गुर्णानक स्वामारे दे समन परगट कीती सी उस तो बाद की होई सी बिमान जड़ा सी परगट हो गया तो जड़ बिमान परगट हो गया तो एजड़ी देंत दी रूप सी गुर्णानक स्वाम माराज ने डंडोत बंदना कर दी हुई, वोस बमयान बेचे बैठ गई, तो वस बमान देड़े देव लोक बाची से के, वो से रून लेके बुकोंठ ताम चे चले गए सी, इस तना तन गुर्णानक स्वाब माराज ने एस देंत दा जिड़ा सी अधाहर की ता सेगा, सो दास इन्ने ही बचन आप सरीय संगता देनार संजा करदा होया, खिमा दा जाची को आजी, हुँ या ब्यांत पुल लंचुकंदी खिमा बक्षनी सो फते बलाओ, वाही गुरुजी का खलसा, वाही गुरुजी की फते